Hello guys, welcome to Future Coaching. देखिए, आज हम लोग आपके लिए UP TET और CTET के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं, Moral Development Theory। देखिए, इससे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, तो इसे आप लोग ध्यान से सुनिएगा। ये दी थी kohelberg ने। kohelberg ने क्या कहा था इस थ्योरी के अकॉर्डिंग कि चाइल्ड जो होता है, बच्चा जो होता है, वो एक मोरल फिलोसफर होता है। मतलब बच्चा जब शुरू से बड़े होता, बड़ा होगा, बच्चे से बचपन में से बड़े में जाएगा, तो उसमें क्या क्या चेंजेस आएंगे, उसकी ज़िंदगी में क्या क्या परिवर्तन आएंगे, ये हम लोग देखेंगे। तो इन्होंने बच्चे को कहा था मोरल फिलोसफर। ये क्वेश्चन आ सकता है कि मोरल फिलोसफर किसने कहा था बच्चों को, तो kohelberg ने कहा था। <clears throat> इन्होंने इसकी छः स्टेज दी थी, तीन लेवल में छः स्टेज। इन्होंने कहा था कि बच्चा कैसे मेंटेन करेगा, जस्टिस वगैरह में कैसे आएगा। देखिए, तीन लेवल हैं इसके, pre conventional, conventional, post conventional. ठीक है, तो पहला लेवल है प्री कन्वेंशनल। ठीक है, ये नौ साल तक चलेगा आपका। बच्चा जब ज़ीरो से लेकर नौ साल तक होगा तब क्या होगा, तो इसमें decisions, decisions are shaped by expectations of adults and consequences for breaking rules. मतलब इसमें जो डिसीजन होंगे बच्चे के, वो बच्चा जो होगा बड़ों के अकॉर्डिंग बनना चाहेगा। जैसे उसके बड़ों के एक्सपेक्टेशंस होंगे कि बड़ा क्या चाहता है, उसके हिसाब से वो सोचेगा और ये सोचेगा कि अगर हमने रूल तोड़ दिए तो हमारे साथ बुरा भी हो सकता है, पनिशमेंट मिल सकती है। <clears throat> तो इसमें लेवल वन में प्री कन्वेंशनल में दो स्टेज हैं, stage one, stage two. Stage one क्या है आपकी, ओबीडियंस एंड पनिशमेंट। दूसरी क्या है, इंडिविजुअलिज्म एंड एक्सचेंज। सीधे सीधे क्वेश्चन आ जाएगा कि इंडिविजुअलिज्म एंड एक्सचेंज कौन सी, कौन से लेवल में होता है, तो आपको ध्यान रखना है प्री कन्वेंशनल लेवल में होता है kohelberg के अकॉर्डिंग। ओबीडियंस और पनिशमेंट मतलब इसमें क्या है, ओबीडियंस और पनिशमेंट में बच्चा क्या सोचेगा कि अगर अगर हम बात मानेंगे तो हमें अच्छा रहेगा, और बात नहीं मानेंगे तो हमें पनिशमेंट मिलेगी, इसीलिए ओबीडियंस करता है बच्चा। दूसरे स्टेज में क्या है कि बच्चा सोचता है अगर हम किसी को कुछ दे रहे हैं तो वो बदले में हमें दे, अगर मैं किसी को पेन दे रहा हूँ तो वो बदले में हमें पेन दे, बस। लेवल टू क्या है आपका, कन्वेंशनल मॉरलिटी। इसमें क्या है, बच्चा सोशल रूल्स को अच्छा मतलब एक्सेप्ट करेगा कि क्या अच्छा है क्या नहीं है। इसमें इसके भी दो स्टेज हैं, स्टेज थ्री, स्टेज फोर। इसमें क्या है देखिए, developing good and interpersonal relationship. ठीक है, इसमें बच्चा क्या सोचता है कि मतलब अच्छे बन के रहो ताकि लोग आपको अच्छा समझें। गुड बॉय बच्चे ने बोलते नहीं, हाँ तुम गुड बॉय हो, तुम बैड बॉय हो, तो गुड बॉय बन जाओ, आप तो गुड बॉय, आप ये कर लो, बिल्कुल वैसा ही फीलिंग। फिर स्टेज फोर में क्या है, मेंटेनिंग सोशल ऑर्डर। वो पूरी सोसाइटी को एक मानेगा, लॉ एंड ऑर्डर पे फोकस करेगा। आपकी ला, लास्ट लेवल है पोस्ट कन्वेंशनल मॉरलिटी। इसमें क्या है, account for account for differing values, opinions and belief, यानी उसके खुद की आ, अपनी वैल्यूज निकालेगा, अपने ओपिनियंस, अपनी बिलीफ के बारे में सोचेगा बच्चा। इसमें स्टेज फाइव में देखिए, social contract and individual right, सबके बारे में सोचेगा, इंडिविजुअल के राइट के बारे में सोचेगा कि हाँ हमें भी अधिकार है बोलने का। स्टेज सिक्स में सीधे आ जाएंगे प्रिंसिपल्स। प्रिंसिपल्स यानी वैल्यूज, खुद की कोई जो इंसान वैल्यूज रखता है, खुद की रीजनिंग आ जाएगी इसके अंदर। इंटरनेशनलाइज वो internalize principle of justice even if people conflict with laws and rules, मतलब इसमें इतना वो सोचने लग जाएगा कि जो सही है वही करना है, चाहे उसके लिए हमें लॉ ब्रेक करने पड़े चाहे रूल ब्रेक करने पड़े। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये थ्योरी यहीं पे ख़त्म होती है, बहुत ही शॉर्ट में मैंने पढ़ाई थी। अगर और आपको टेट की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करिए। Thank you.